नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज India ने दो मिसाइल्स का परीक्षण किया है जो कि सफल रहा है। एक है Brahmos Missile और दूसरी है Uran Anti-Ship मिसाइल। आज इन्हीं के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, India ने आज दो मिसाइल्स का सफल परीक्षण किया है। एक मिसाइल है ब्रह्मोस और दूसरी है एंटी शिप मिसाइल उड़ान, और ये Andaman & Nicobar Island से Test किया गया है। इन मिसाइल्स को Andaman & Nicobar कमांड, जो कि एक ट्राई सर्विस थिएटर कमांड है इंडियन आर्म्ड फोर्सेस की, उन्होंने Test फायर किया है। जहां तक दोस्तों ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की बात है तो इसे एक ग्राउंड बेस्ड लॉन्चर से Test किया गया Andaman & Nicobar Island के अंदर। और जहां तक दोस्तों एंटी शिप मिसाइल उड़ान की बात है तो ये एक्चुअल में सोवियत ईरा की एक टर्बोजेट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है और ये के एस थर्टी फाइव के नाम से भी जानी जाती है। इसे हेलीकॉप्टर, सरफेस शिप और कोस्टल डिफेंस बैटरी से भी लॉन्च किया जा सकता है रॉकेट बूस्टर की मदद से। और दोस्तों इसके बारे में कहा जाता है कि इसे इस तरह से डिजाइन किया गया है कि ये 5000 टन के वेसल्स को भी अटैक कर सकती है। और Uran Anti-Ship मिसाइल को एक कॉर्वेट से लॉन्च किया गया जो इंडियन नेवी का एक कॉर्वेट था, और बताया जाता है कि एक ex naval ship L C U thirty eight था जो कि टारगेट के रूप में इस्तेमाल किया गया। और ए एन सी ने अपनी स्टेटमेंट में बताया है कि इस मिसाइल ने मैक्सिमम रेंज तक अपने टारगेट को पूरी पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ में डिस्ट्रॉय कर दिया। और दोस्तों Brahmos मिसाइल्स का Test जो हुआ है ये दोस्तों उस समय पर हुआ है जब हमारी फिलीपींस के साथ में 375 मिलियन डॉलर की एक डील हुई है Brahmos मिसाइल्स के लिए ही, जो कि एक land based anti ship missile system के लिए हुआ है। और ये Brahmos Missile का दूसरा Test था जो कि दोस्तों हमने इससे कुछ दिन पहले ही किया था। 20 जनवरी को उड़ीसा के कोस्ट से भी इसे अंजाम दिया गया था। और उससे पहले 8 दिसंबर को एक एयर लॉन्च्ड वर्जन भी ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सुखोई 30 एम के आई फाइटर जेट से लॉन्च किया गया था और उसके बाद में इसे सीरियल प्रोडक्शन के लिए क्लियरेंस भी मिल गई थी। और इस एयर लॉन्च्ड वर्जन को ब्रह्मोस ए के नाम से जाना जाता है। सुखोई 30 एम के आई फाइटर जेट को इससे लैस किया जा रहा है और इसीलिए दोस्तों सुखोई 30 एम के आई फाइटर जेट के अंदर कई मॉडिफिकेशन भी किए जा रहे हैं। तो ऐसे में इन Test का सफल होना हमारे लिए बड़ी सफलता है। धन्यवाद, जय हिंद।